दोस्तों, जब से ये 2000 के नोट बंद हुए हैं और बहुत पहले से भी कई लोग मुझे फ़ोन करके बोलते थे, सर 10 लाख तक जमा कर सकते हैं। हमने कई लोगों से बात करी है, सीए से बात करी है, एडवोकेट से भी, और बैंक मैनेजर भी कहता है कि यार 10 लाख तक SAVING ACCOUNT में जमा कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। और अब जब नोट बंद हुए 2000 के, या एक्सचेंज कर रहे, बंद का मतलब एक्सचेंज कर सकते हो या जमा कर दो, 30 सितंबर तक बंद हो ही जाएंगे। मेरे पास बहुत सारे फ़ोन आ रहे हैं कि भैया ढाई ढाई लाख जमा कर दें अकाउंटों में, या 10 लाख तक जमा कर दें, कोई दिक्कत तो नहीं है, बच्चे के अकाउंट में जमा कर दें, एक मेरा बैंक अकाउंट है उसमें मेरा पैन नंबर अटैच नहीं है वहाँ कर दें, करंट अकाउंट में जमा कर दें, बहुत सारे जुगाड़ लगा रहे हैं। आपको एक बात बता दूं मैं, INCOME TAX में कहीं भी नहीं लिखा कि 10 लाख तक CASH जमा कर सकते हो। बताता हूँ, पूरी वीडियो आखिरी तक जो देखिएगा कि 10 लाख की जो बात हो रही है ना, क्या वो अलाउ है, आईटीआर भर के भी अलाउ है, आईटीआर में दिखा दूँ तो क्या होगा, मेरे पास CASH इन हैंड था तो क्या होगा, काफ़ी सारे पॉइंट है, आज आपके क्लियर हो जाएंगे कि वो 10 लाख है क्या, कितना CASH जमा कर सकते हो SAVING ACCOUNT में। देखिए सेक्शन 285 BA है एक, वो कहता है cash deposit aggregate to 10 lakh और मोर। थोड़ा मोबाइल को टेढ़ा कर लीजिएगा, अच्छा देखिएगा, थोड़ा हल्का लिखा हुआ है। In a financial year in one or more account other than current account and time deposit, fix fix deposit और करंट अकाउंट के अलावा ये सेविंग बचा कर 10 लाख या उससे ऊपर जमा करते हो तो किसको रिपोर्ट करना है, बैंकिंग कंपनी, कोऑपरेटिव बैंक को या पोस्ट मास्टर जनरल को। तो एक सेक्शन है 285 BA जो कहता है कि अगर आपने 10 लाख या उससे ऊपर जमा कराए एक SAVING ACCOUNT के अंदर, यानी कि अदर देन करंट अकाउंट और टाइम डिपॉजिट, तो ये ओडी अकाउंट भी हो गया एक तरह से कि ओडी अकाउंट में जमा कराओ सेविंग में, तो ये दोनों रिपोर्ट करेंगे रिपोर्ट। तो पूरे INCOME TAX के अंदर रिपोर्टिंग पर्पज़ के लिए ये एक सेक्शन बना है 10 लाख का। अच्छा, समझ में आ गया आपको कि INCOME TAX के अंदर कहीं नहीं लिखा कि आप 10 लाख CASH जमा कर सकते हो। जो लोग बताते हैं ना आपको, वही कहते हैं कि INCOME TAX में रिपोर्ट 10 लाख के बाद होता है। इसका मतलब क्या है, अगर रिपोर्ट ही INCOME TAX के पास 10 लाख या उससे ऊपर जाता है तो क्या मैं 9 लाख तक जमा कर दूँ चल जाएगा? गलत, बताऊंगा क्यों। कितना जमा कर सकते हैं SAVING ACCOUNT में। अब मैं जो बात कर रहा हूँ यहाँ पे सिर्फ CASH की बात कर रहा हूँ, यानी कि CASH जो लिखा हुआ है, जो रिपोर्ट होता है CASH होता है, उसमें कोई RTGS, UPI या NEFT, DD, इसकी इन्फॉर्मेशन कभी कहीं नहीं जाती, कोई नहीं भेजता। क्या अमाउंट है, 10 लाख या उससे ऊपर होगा तो वो भी एक फाइनेंशियल ईयर में। ब्लैक मनी को ट्रैक करने के लिए बैंक वाले भेजते हैं INCOME TAX वाले को। अब कौन सा CASH, कौन सा फाइनेंशियल ईयर और कौन सा बैंक अकाउंट, 10 लाख लेते कैसे हैं पहले समझ लीजिए। पीरियड फाइनेंशियल ईयर का मतलब हो गया 1 अप्रैल से 31 मार्च में आपका SAVING ACCOUNT कोई है तो उसकी पूरी कैलकुलेशन चेक करेगा वो 1 अप्रैल से लेके 31 मार्च तक। समझ में आ गई फाइनेंशियल ईयर। कौन सा अकाउंट, सारे SAVING ACCOUNT लेगा आपके, ज्वाइंट हो, माइनर का हो, चाहे नॉन पैन हो। कई लोग सोचते हैं मेरे पीएनबी में दो बैंक के ब्रांच में अकाउंट हैं, एक एचडीएफसी में है, एक एसबीआई में है, सबके अंदर लिमिट अलग अलग है ना, सबकी कंबाइंड है, सब इंटरलिंक है। आप ये भूल जाना कि मैं अलग अलग ब्रांचों में है, अलग अलग है, माइनर है, पैन का नहीं है। बहुत गलत अप्रोच हमारी।
अमाउंट, कौन सा अमाउंट लेते हैं ये? सबसे बड़ी ब्लेंडर इसी में होता है। जितना भी CASH जमा कराओगे सब है, चाहे आपने विड्रॉ करके जमा कराया हो। मैंने एक पीएनबी बैंक से पाँच लाख निकाले और मैंने अपने एचडीएफसी में जमा कर दिए सेविंग में पाँच लाख, रिपोर्ट होगा पक्का, डिपॉजिट की डेफिनेशन में आएगा। चाहे आपने एचडीएफसी के ही एक बैंक अकाउंट से निकाले करंट अकाउंट से, उसी बैंक के अंदर एचडीएफसी के सेविंग में जमा करे तो भी वो रिपोर्ट कर देंगे। CASH की कोई इनकम है, आप डेली पाँच हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार आपका saving account खुला हुआ आपने, उसमें बिजनेस कर रहे हो, उसे क्या पता आप saving account को बिजनेस के लिए यूज़ कर रहे हो। डेली बेसिस पे दस दस हज़ार, पंद्रह हज़ार जमा करते जा रहे हो, या हफ्ते में जमा कर रहे हो पचास हज़ार, साठ हज़ार, और वो लिमिट पार हो गई है, चाहे वो सात लाख हो चाहे आठ लाख हो, दस लाख के पार तो मैंडेटरी है, लेकिन उससे कम में भी रिपोर्ट होता है। आप पूछना अपने फ्रेंड सर्कल में, आपने किसी से CASH का लोन लिया और बैंक में जमा कर दिया, उसे नहीं पता, वो रिपोर्ट करेगा, उसे मतलब है कैश डिपॉजिट की एंट्री से बस। या कोई प्रॉपर्टी का CASH है, ये तो भूल के ही मत करना ना, ये भूल के करना कभी भी। ये सब CASH बैंक वाला रिपोर्ट करता है INCOME TAX ऑफिस को, INCOME TAX वाले इन्वेस्टिगेशन में भेजते हैं उसको, इन्वेस्टिगेशन वाला वेरीफाई करता है कि क्या आपकी जो आईटीआर है मैच है कि नहीं कैश डिपॉजिट से। कुछ पॉइंट और भी हैं जो आप कहते हो ना कि मैं ढेडे जमा कर दूं, नॉन पैन में जमा कर दूं, बच्चे के अकाउंट में जमा कर दूं। देखिए एक डेढ़ लाख का मुझे लगता है कोई नहीं पूछेगा, लेकिन मुसीबत कब आएगी किसी को नहीं पता, सरकार कितनी हार्श हो जाए कुछ नहीं पता। पिछली बार डीमोनेटाइजेशन जब हुआ था मेरे पास साढ़े तीन लाख, चार लाख, पाँच लाख के भी काफ़ी केस आए थे उस समय। जितना भी आप CASH जमा कराते हो saving account में और करंट अकाउंट में भी, उसका एक्सप्लेन करना पड़ेगा आपको सोर्स के साथ। आप ये नहीं कह सकते कि भैया नोटबंदी थी, मेरे पास पैसा था, CASH इन हैंड था, ये था वो था, ना, नहीं कर सकते। अगर आपने आईटीआर फाइल कर दी CASH इनकम दिखा के, तब भी सोर्स जरूरी है। बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये जो बोल रहा हूँ। दूसरा, मेरे से कह रहे हैं जी पाँच लाख तक इनकम माफ है, मैं अभी पाँच लाख जमा कराऊंगा अकाउंट में और पिछले साल की आईटीआर में पाँच लाख की CASH की इनकम दिखा दूंगा और बोलूँगा जमा मैंने अब करा दिया, बिल्कुल नहीं चलेगा ये दाव। आपको बताना पड़ेगा कि पाँच लाख की इनकम आई कहाँ से, आपका नेचर ऑफ बिजनेस क्या है, क्या वो पिछले साल थी, आपने हाथ में क्यों रखे हुए थे, आपने थोड़ा थोड़ा कोई जमा नहीं कराया, कुछ भी एक्सप्लेनेशन काम नहीं आएगी। पिछले डीमोनेटाइजेशन केस में सबने जुगाड़ लगाए थे, किसी का जुगाड़ काम नहीं आया। ओल्ड रिकॉर्ड चेक करते हैं कैश डिपॉजिट का, क्या पहले भी CASH का बिजनेस करता था या अभी जब नोटबंदी हुई है, दो हज़ार के नोट अभी चलने बंद हुए हैं तभी शुरू कराइए। हमेशा एक्सपर्ट की एडवाइस जरूर लो आईटीआर फाइलिंग में। अगर आप CASH का जेन्युइन बिजनेस करते हो, नीचे पता होना चाहिए, उसका रिकॉर्ड पता होना चाहिए। और INCOME TAX रिटर्न भरते वक्त CASH इन हैंड का कॉलम अलग है, CASH सेल का कॉलम अलग है। छोटी छोटी बातें आपको दूसरों से अलग करती हैं, आपके बिजनेस को भी बढ़ाती हैं और INCOME TAX में NOTICE आने के चांस जीरो हो जाते हैं।
तो अब आपसे कोई कहे कि आप अपने SAVING ACCOUNT के अंदर 10 लाख से कम जमा करा दो, कुछ भी नहीं होता, उसको मेरी वीडियो दिखा देना, आपको 5-6 लाख रुपए की भी एक्सप्लेनेशन देनी पड़ेगी। 10 लाख INCOME TAX में कहीं नहीं लिखा हुआ कि आप जमा करा सकते हो। फर्स्ट टाइम आ रहे हो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, इंडिया का फर्स्ट चैनल जो आपको प्रैक्टिकल नॉलेज देता है। और जितना हो सके दोस्तों, इस समय बहुत लोग गलतियां कर रहे हैं, जुगाड़ में लगे पड़े हैं, दूसरों का पैसा, अपने पास तो किसी के पास 2000 के नोट कहाँ है, अरबपतियों के पास हैं। लोग उनसे पैसा लेके अपने फैमिली में जमा करा रहे हैं 5% 10% कमीशन के चक्कर में, और वो सब मारे जाएंगे, बहुत दिक्कत आएगी। जब इंक्वायरी होगी आप कोई जवाब नहीं दे पाओगे। तो जितना हो सके इसको अपने सर्कल में, व्हाट्सएप पे सब जगह शेयर करें। वीडियो कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आपके अच्छे अच्छे कमेंट मेरे को मोटिवेट करते हैं कि मैं डेली बेसिस पे वीडियो अपलोड करूं। और चाहते किसी टॉपिक पे वीडियो बनाऊं वो भी कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। ये जितनी वीडियो बना रहा हूँ ये मुझे कमेंट बॉक्स में लोग बताते हैं और मैं वही बनाता हूँ। जल्द मिलूंगा और अच्छी अच्छी प्रैक्टिकल वीडियो लेके, तब तक के लिए नमस्कार।